हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल एड्वोकेट अमित कुमार गुपता में आज जो केस में आप लोगों के सामने डिसकस करूँगा उस केस का नाम है पुश्पा सिंग वर्सिस प्रिंसिपल कमिशनर आफ इंकम टेक्स ये केस 98 ITR ट्रिब्यूनल पेज नंबर 79 पे र ज़ज्मेंट 16 जून 2022 को आया इस केस को डिसकस करने का में लॉजिक जो है वो यह है कि जब सेक्शन 263 का रिवीजन करते हैं प्रिंसिपल कमिशनर आफ इंकम टेक्स तो वो रिवीजन की एक कविदी दी हुई है दो साल और वो दो साल जो हमको लेने होते हैं वो जिस डेट पर असेस्मेंट और पास किया होता है बेसिकली उस असेस्मेंट और से लेने होते हैं कुछ टेक्निकल केसिस इस तरीके से होते हैं जहां पर एक ही साल की दो असेस्मेंट और पास हुए होते हैं उधारन के तौर पर इस केस के अंदर असेसी के हां सर्च हुई उसको सेक्श 148 में कुछ reasons की वज़े से case reopen किया गया जब 148 का case reopen किया गया तो जिन कारणों की वज़े से 148 का case reopen किया गया था उन कारणों की वज़े से उस की assessment नहीं की गई कहने का मतलब यह है कि जो 148 का notice था इस case में उसमें एक आ गया था कि आपकी कुछ credit entries हैं जो आप जिसकी वज़े से आपकी income escape हो रही है assessi ने during the 148 proceedings वो सारी बात अपनी कह दी और assessing officer ने उन credit entries का addition नहीं किया बाद में commissioner of income tax आपको ये लगा कि ये assessment order pass ठीक नहीं हुआ ये erroneous and prejudicial to the interest to the revenue है तो CIT साब उसका revision करना चाहते थे उन matters का जो की section 153A वाले order में थे लेकिन 148 वाले में नहीं था तो इस case में ये प्रशन उठता है कि जो दो साल है वो 153A वाली date से लिए जाएंगे या 148 वाली date से लिए जाएंगे तो उन matters की revision के लिए जो की 153A का part है तो दो साल हमको 153A वाले से calculate करने है तो इस case में क्योंकि section 148 का जो notice था उस case के अंदर कोई addition हुआ नहीं और उन matters पे revision होना नहीं था तो उन matters पे revision होना था जो की 153A का part है तो उसके दो साल यदि हम देखते हैं तो इस case में वो time bar हो चुका था तो ये case बहुत important है कि assessi का एक assessment order पास हो गया section 153A के अंदर उसके अंदर कुछ issues हैं जिनका CIT साब revision करना चाहते हैं तो वो दो साल उस assessment order की rate से देखे जाएंगे लेकिन यदि आपको उसके बाद 148 का notice हो गया और उसके अंदर issues अलग हैं आपको उन issues का 263 के अंदर revision करना है तो आप उस date से ले सकते हैं क्योंकि इस case के अंदर 148 के अंदर कोई भी addition नहीं की गई थी तो बाकि किसी mattress पर addition हो इनी सकता क्योंकि 148 का rule है कि जिस reasons की वज़े से आपने 148 किया है यदि आप उन reasons के basis पर addition नहीं कर सकते तो इस case के अंदर एक बहुत important चीज़े निकल के आई कि section 263 की revision के लिए जो limitation देखनी है वो original assessment order की rate से देखनी है आप यह नहीं कह सकते कि साब यह 153 का assessment हुआ था इसके बाद 148 हो गया तो आप आपको जो limitation period है आपका भढ़ गया यदि आप 148 में addition हो जाती और आपको उसका revision करना होता तो आप वहां से 2 साल देख सकते थे तो friends कुछ इतना technical matter होते हैं कि यदि वो हमारे पास हैं तो हम अपने case को उन technical matters पे जीत सकते हैं तो ऐसा ही ये case है कि 263 के लिए आपको ये देखना है कि किस matter पे 263 होने जा रहा है यदि वो उस assessment order के लिए 263 हो रहा है जो कि 148 वाला है तो आप 148 से limitation देखेंगे और यदि आपको ये देखना है कि जो original 153 का order हुआ था उस matters के लिए 263 हो रहा है तो limitation वहां से देखना है तो friends ये case बहुत important है जहां तक की बात आती है कि 263 के लिए limitation period जो दो साल देखना है यदि वो calculate करना है तो उनको कैसे देखना है खासकर उन cases में जहां पे हमारा एक ही साल के अलग अलग तरीके से हमारी assessment हुई हुई होती है और इस case में एक और त्रास्टी के लिए बात ये ह पहले विचारे के हैं सर्च हो गई फिर उसका 153 में assessment हो गया फिर उसका 148 कर दिया अभी भी department संतुस्ट नहीं है और उसका 263 करना चाहता है तो कितनी बार एक assessi को एक अपनी file पर explanation देनी पड़ेगी ये एक assessi के लिए बड़ी ही विडमना की बात है बहराल इस case के अंदर assessi को relief मिला वीडियो के अंद में एक बार फिर मैं case का नाम repeat कर रहा हूं केस का नाम है पुश्पा सिंग वर्सिस प्रिंसिपल कमिशनर आफ इंकम टेक्स थैंक यू फ्रेंट्स